अब फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की बात करें, एफडीआई की, और मेरी तो एफडीआई की दूसरी भी व्याख्या है। एफडीआई की एक पॉपुलर व्याख्या है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, और मेरी एक और व्याख्या है first develop India, FDI, first develop India. अब देखिए कांग्रेस के शासनकाल में एफडीआई का क्या हाल आता है। एक लाख करोड़ रुपए का निवेश आया, जबकि बीजेपी के चार साल में चार लाख करोड़ रुपए से ज्यादा निवेश आया है। कांग्रेस की झूठ की रेवड़ियों का पर्दाफाश करने के लिए आपको कांग्रेस शासित दूसरे राज्यों की सच्चाई भी लोगों को बतानी होगी, और आपको ये सारा नेट पर देखोगे तो मिल जाएगा, आंकड़ों के साथ मिल जाएगा। हिमाचल के लोग, अभी अभी चुनाव हुआ है ना, एक साल हो गया, हिमाचल के लोग आज तक कांग्रेस की गारंटी पूरी होने का इंतजार कर रहे हैं। वादे किए, किया कुछ नहीं। राजस्थान के लोग भी कांग्रेस की गारंटी पर आज आंदोलन कर रहे हैं, भाई क्या हुआ, सरकार का चार साल बीत चुका, अभी तक गारंटी गारंटी ही रह गई। कांग्रेस मतलब झूठ की गारंटी, कांग्रेस मतलब भ्रष्टाचार की गारंटी, कांग्रेस मतलब भाई भतीजावाद की गारंटी। कांग्रेस अब उस स्थिति में है जब वो ना कोई सच्ची गारंटी दे सकती है, और आपको तो मालूम है मेरे नौजवान दोस्तों, कांग्रेस की वारंटी तो बहुत पहले ही एक्सपायर हो चुकी है। जिसकी वारंटी एक्सपायर हो चुकी है उसकी गारंटी का मतलब क्या है जी? आइए देखते हैं। अब हमें और भी कुछ सवाल आ रहे हैं। देखिए, पांचवें हमारे कार्यकर्ता मुझे सवाल पूछ रहे हैं, श्री डी आर योगेश जी हैं, वो तो बेंगलुरु से है, और उनका सवाल है कि सरकार बनने के बाद हम आने वाले पांच साल में KRNATAKA को कहां देख सकते हैं। बेंगलुरु के नौजवान हैं तो लंबा सोचने वाले होते ही होते हैं, अच्छा सोचने वाले हैं KRNATAKA के नौजवान। देखिए, देश इस समय आजादी का अमृत महोत्सव मना रहा है। आने वाले 24-25 साल देश के लिए अमृत काल है। इनकी शुरुआत इन्हीं पांच वर्षों से होने वाली है। ये किसी सरकार की बात नहीं है, ये किसी दल की बात नहीं है।
ये देश की बात है। इन पांच वर्षों की प्रगति हमारे अमृत काल की नींव होने वाली है। ऐसे में मतदाताओं को उन्हें चुनना चाहिए जिनके पास अमृत काल के लिए कुछ ब्लूप्रिंट हो। अब देखिए, मैं आपको एक आजादी के पहले का चित्र आपके सामने रखता हूं। हमारे देश में 800 हजार साल की गुलामी के कालखंड में इस देश का एक भी वर्ष ऐसा नहीं था कि आजादी के लिए किसी ने कोई जंग न किया हो। इस देश का कोई इलाका ऐसा नहीं था जो कभी न कभी आजादी की जंग को ब्यूगल न बजाया और लड़ाई न लड़ी हो। लेकिन 1920 के बाद पूज्य बापू के नेतृत्व में जो बातें शुरू हुई और पूज्य महात्मा गांधी ने आजादी लेके रहूंगा का जो मुद्दा आगे बढ़ाया, क्विट इंडिया का मुद्दा आगे बढ़ाया, 25 साल के भीतर भीतर, है ना, 800-900 साल से हम लड़ रहे थे, लेकिन वो 25 साल ऐसे महत्व के बन गए कि 1947 में आजादी आई। अनेक परिवारों ने काम, नेताजी के नेतृत्व ने काम किया, भगत सिंह जैसे वीरों की शहादत ने काम किया, वीर सावरकर जी के पूरे परिवार के बलिदान जैसे महापुरुषों ने काम किया, लेकिन गांधी जी का उस नेतृत्व देश के सामान्य मानवी को आंदोलित कर गया। वो 25 साल का कालखंड जैसे आजादी दिला सका, वैसे ही मेरे साथियों ये 25 साल का कालखंड, ये अमृत काल समृद्ध भारत की गारंटी है। मेरे शब्द लिख के रखिए, देखो, ये विकसित भारत की गारंटी है। और हमारी सरकार ने तो अभी से इस पर काम करना शुरू कर दिया है।